तो चलिए लाइप शेशन चालू करते हैं और आपके कुश्चन के आंसर देना मैं चालू करता हूं तो सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करिये का और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब करें बेल आइकन को भी जरूर से दवाएं दोस्तों जो भी आप कुश्चन करते हैं उसके मैं आपको हुमपैथिक मैडेसिन बताता हूं यो प्यूरली एजुकेशन परपस से है तो एक डिस्क्लेमर है स्टेंडर्ड डिस्क्रेमर की एजुकेशन परपस से है आप सिर्फ इसे पढ़ें समझें मैडेसिन तभी लें जब आप एक आसपास लोकल हुमपैथिक डॉक्टर को दिखा गए प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही मैडेसिन लीचे एक और चीज की काफी सारे फेक किरती विक्रम से कंसर्ट करिए ऐसा कुछ नहीं है मेरा कोई नंबर नहीं है जो कि मैं आपको आंसर दूँगा तो फ्रॉट चीजों से बचें और बिल्कुल भी किसी को पैसे देने की आवश्यक्ता नहीं है आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर है तो आपके लिए ऑनलाइ कंसर्टेशन जो की सिर्फ इमेल पर मैं परस्नली देता हूं तो वो भी फ्री है बस स्क्रीन शॉट भेजने की आपको जरूरत है और जल्दी हो तो हर दिन मैं लाइब आता हूं अब लाइब में मेसेज कर सकते हैं दो तरह से अगर नॉर्मली करना है तो नॉर्मल चैट अ तो फिर आप सुपर शेट करें चलिए सवाल लेते हैं फटाफट से कुश्चन का आंसर कुश्चन के आंसर देते हैं फटाफट से लाइफ चालू हो गया है लग लग एक सो पचास लोग देखने लगें आप सबसे एक गुजारिश है हमेशा की तरह है कि लाइक सरूर करें आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है तो चलिए कुश्चन लेते हैं और कुश्चन फटाफट से कुश्चन के आंसर देते हैं फटाफट से तो प्रणाम सर यस्टेडे सुबह उठने से राइट साइट के नेक के पास नर्व जो है वो पेन शुरू हो गया एक्चली में मसल स्टिफनेस हो जाती है ठंडी में थोड़ा सा हैड हिलाया तो पीछे पेन होता है तिक यह कुछ नहीं है सिर्फ मसल स्टिफनेस है आप काफ़ ची रिजर्ट मिलेंगे ठाइगे सो मुच कोशं करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत बहुत धंवाद एक सवाल है और यह सवाल है अ हाँ तो तो हैलो सर इसमें और इसमें खुछली होती है मैडिसेन बताएं ये संजु कुमार जी का सवाल है तो दोस्तों अगर आपको खुशली की समस्या है तो आरसेनिक अलबम 30 दो बुन सुबह दो पहर शाम यूज़ करें और लगाने के लिए आप मेरा क्लियर स्किन कॉम्बिनेशन दिन में दो तीन बार लगाएं और सारसा सेराफ एक धकन सुबह शाम पिएं ये मैडिसेन आप एक मेहने तक लीचे आराम लगे तेसे तीन से चार मेहने कंटीनियू करें काफी एफेक्टिव मैडिसेन हैं और काफी अच्छे रिजर्ट मिलेंगे थैंके सो मच कुश्चन करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कुश्चन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैं यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करता हूँ बैक्राउन कलर हो जाएगा चेंज हो गया चलिए अब कुश्चन लेते हैं और हाँ बढ़ियां लग रहा है तो एक सवाल है और सर घर से बाहर जाने में जो है डर लगता है और बाहर में जाने में सास पूलता है और एक्चली मैं बहुत जादा अगर डर लगता हो तो मैंने कोछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था एस्पेन करके मैडसेन है बाइच फ्रावर मैडसेन है बहुत ही बढ़ियां एफेक्टिव मैडसेन है डर को कम करने के लिए किसी भी तरह के फूबिया को कम करने के लिए तो एस्पेन आप 30 c h potency में दो बुन सुबैदो बाहर शाम पिए इससे आपका डर ठीक हो जाएगा औ अच्छी और एफेक्टिव यह दवा है इससे कंटीनिव करिएगा थैंकि सो मच कोश्चन करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत-बहुत धेनेवाद कोश्चन करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया तो एक सवाल है सर घर से बाहर जाने से डर लग इसका मैप कौन सर पर दें चुक्राएं इक सुपर चैट है और यह बहरा जी के तरफ से और शुभेंदू जी के दरफ से नमस्कार सर पाइस का जो है मस्सा एनस से बाहर आ गया है फिंगर से अंदर करना पड़ता है तो क्या यह ठीक हो सकता है लिकि सबसे पहले आपका जो सवाल है क्या यह हो सकता है अब इसे कैसे ठीक करें यह इंपॉर्टेंट है बिना ओपरेशन के तो सबसे पहले आपको एक लग्जेटिव जरूर लीचे या तो खुद ध्यान रखें कि जब आप मल त्यागने चाहें तो ज्यादा बल का उपयोग ना करें यानि अच्छे से एक बार में पेट साफ होना चाहिए और स्मूथली पेट साफ होना चाहिए ज़ादा बल का प्रयोग नहीं होना चाहिए मतलब ज्यादा खिचाव नहीं लगना चाहिए तो सब से पहली चीज हो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है परेज में तीखा ना खाएं तो ज्यादा अच्छा मेडेसिन इस तरह के पाइस के लिए एलोज बहुत ही एफेक्टिव मेडेसिन होती है तो एलोज 1M पोटेंसी में आप दो बुंद सुभाई-सुभाई यूज करें करने के लिए सवाल करने के लिए और बहुत बहुत धन्यवाद सर पिंपल्स हट नहीं रहा है देखिए पिंपल्स अगर हटे नहीं तो आपको कालीब्रोम 200 CH पोटेंसी में दो बुंद सुभाई-शाम ज़रूर यूज करना चाहिए और एक बार भी ले सकते हैं और पायरोज से आप इपना चेहरा तिन में दो बार सुभाई शाम धोएं ये मैडसेन आप एक महने तक लीचिए अराम लगे तो इसे तीन से चार महिने कंटीनिव करें काफी एफेक्टिव मैडसेन है और काफे छे रिजर्ट मिलेंगे थैंकिसो मुच कोश्चन करने के लिए सवाल करन रहें देखें डेंड्रफ अगर सिर्फ एक दिसम्वलब तीन मंत की है तो उसे हला कि अभी कोई दवा देने की तो हो शक्ता मुझे नहीं लगता भी मत दीजिए एक डॉक्टर को पीडिया डॉक्टर को जरूर दिखा दीजिए वो कोई शैंपू साय धी रिकमेंड करें व होथी effective medicine है तो आर 16 आप 10 बूंद अधिया का पानी में दिन में 3 बार यूज करें बहुत ही बढ़िया और effective results मिलते है और साथी साथ आप एक medicine एक मेडिसेन आइरिस वर्से कोलिस 200 च पोटेंसी में दो बुन सुबह शाम यूज़ करें और साथ में स्पाइजेलिया 200 दो बुन सुबह शाम यूज़ करें यह मैडिसेन आप एक महने तक लीचे और हम लगे तो इसे तीन से चार महिने कंटीन्यू करें काफी इफेक्टिव मैडिसेन और काफी अच्छे रिजर्ट मिलेंगे थैंकि सो मच कोश्चिन करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत-बहुत धैने बाद सर लाइव में सर थैंकि सो मच सर डाइबिटीज है मुझे कुछ मैडिसेन बताएं देखिए डाइबिटीज की अगर आप सब्सक्राम करने के लिए सब्सक्राइब और मुझे जैने मुझेटन करने के लिए सब्सक्राइब फ्लोर और ऐसेड हाइड फ्लोरी कम एक ही है हाँ बिलकुन एक सवाल है और यह सवाल है Sir हेलो sir आई हेव पी-सी ओ-डी पी-स ट्राइंग टू कंसीव फॉर लास्ट वन इयर और मेरी जोगे हैं कंसीव नहीं हो रहा है देखें पी-स और तो PCOD के अगर समस्या और कंसीव ना हो रहा हूँ तो कैलकेरिया ओवर टोस्टा आप 3X टाइचुरेशन टैबलेट में या ओवर टोस्टा नाम से आती है डॉक्टर रेक्वेक की वो आप 3X टाइचुरेशन टैबलेट में 2 गोली सुबह दो पहर शाम जूसें साथ में फॉलिकुलीनम आप 30CH पोटेंसी में दो बून सुबह दो पहर शाम जरूर यूस करें थूजा टूहंटर दो बून सुबह सुबह यूस करें और यह मैडसेन आप एक महिने तक लीचे आराम लगे तो इसे तीन से चार महिने कंटिन्यू करें काफी इफेक्टिफ मैडसेन और काफे इच्छे रिजर्ट में रहेंगे थैंकि सो मुच कुश्चन करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद एक सवाल है श्रीय जन जी के तरफ से राइट साइड वैरिकोसील का इलाज बताएं देखिए वैरिकोसील के लिए रोड एंट रॉन ठैटी दोबुंद सुबह दुपाहर शाम कैल्केरिया फ्लोर सिक्सेक्स छैगोली सुबह दुपाहर शाम और हैममलेस वन एम दोबुंद रात में जरू लेना चाहिए यह मैडसेन आप एक महीने तक लीचे अराम लगे तो इसे तीन से चार महीने कंटिन मैसन इस 14-year having a cyst on both wrist and I have given calcarea floor 6x and those are 200 and ruta for 3 months something feel mild pain देख्या इथिंग की दोनों ही गैंगलियोन ही होंगे बाकि आप एक बार चरूर चेक करा लीचे का अगर गैंगलियोन की समस्या है तो रूटा बच्चे को जो की 14 साल का है उसे 30 CH potency में ही दीचे दो बून सुबह दो पहर शाम कल के रिया फ्लोर 66 आप सिर्फ डॉक्टर रेक्वेक की दीचे च्छे गोली सुबह दो पहर शाम और थूजा आप शौबे की दीचे दो बून सुबह सुबह 200 potency में तो थोड़ा सा अगर इस company की रखेंगे तो आपको काफी बढ़िया results मिले और चल्दी results मिलेंगे medicine आप सही दे रहें तो इस company सही रखिए medicine की quality सही रहेगी तो अच्छे results मिलेंगे हैं कि सोब्च question करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत-बहुत धहने वाद और सपर चैट करने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया एक सवाल है और यह सवाल है सर मेरा संगी एज लगबग 20 एयर है और दुबला पतला है और किया डाड़ी मूच भी नहीं उग रह हैं और साथ में बेराइटा कार्व आप 200 CH पोटेंसी में 200 पोटेंसी में दोबुन सुबह सुबह दीजिए यह medicine आप एक महिने तक दीजिए अराम लगे तो इसे तीन से चार महिने काफी बढ़िया और effective यह medicine है और काफी अच्छे results मिलेंगे thank you so much question करने के सवाल करने के लि लिए lycopodium 30 CH कैसे लेनी है देखिए अगर आपके symptoms lycopodium से मिलते हैं तो 200 CH में ज्यादा अच्छा फायदा करेगी अगर आप में पूछा यह तो आप 30 CH potency में दोबुन सुबह सुबह जरूर ले सकते हैं सवाल है सर बेटी का है और लगबग 1.2 1.3 मंध की है डेंट्रफ हो यूपर चैट है सर दौरे को ठीक करने के लिए हम प्रतिक दवा बताएं देखिए अगर एपिलेपसी की किसी को समस्या है तो एनन थे बहुत ही एफेक्टिव दवा है और एनन थे आप 30 CH potency में एक बुन सुबह दो बहर शाम आप जरूर यूज कर सकते हैं और साथ में करें काफी effective medicine है और काफी अच्छे results मिलेंगे देंगे सो मच question करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत-बहुत धहनेवाद question करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया एक नॉर्मल चैट है और यह सपाल है पासवान जी का सर पेट में मरोड हो रहा है और motion करने में जो है कुछ की चिली डोनियम और मर्क बिल्कुल ठीक रहेगा मर्क सॉल आप 200 पोटेंसी में ना लेकि अगर ठैटी सीच पोटेंसी में यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा मर्क सॉल ठैटी एक बून सुबह शाम यूज करें और चिली डोनियम आप मदावट इंचर में दस बून आधे का पानी में दिन में तीन बार लें यह मैडसेन आप एक महीने तक लीछे अराम लगे तैसे तेन से चार महीने काफी एफेक्टिव मैडसेन हैं और काफी अच्छे रिसर्ट मिलेंगे थैंके सो मुच कुश्चन करने के लिए सवाल करने के बहुत-बहुत धन्यवाद एक सवाल है सर जरूर होने चाहिए सीधी बात में तो जितना आप खाते हैं और जितनी आपकी कैलोरी दिन बर में बर्न होती है वह माइनस में जानी चाहिए तब ही आपका बॉड़ी फैट जो है वह कम होता है जैसे कि मालीजे कि अगर आप ऐसा काम करते हैं बहुत फीजिकल एक्साइज करते हैं तो लगबग 2,500 ऐसार कि आपकी बर्न हो जाती है लेकिन आप 4,500ी का खाना खा रहे है तो फिर आप जादा खा रहे हैं लेकिन मोस्ली लोग जो है वह मेरे जैसे बैठे रहने का काम है तो अगर बैठे रहने काम है तो लगबग 2,000 और 15-15,500 तो तो तक कही आपको कैलरी का खाना खाना चाहिए तो मोस्ति आप शाूरा वी काते दो जैसे चार रोटी खाती है एक कम कर दीजिए और फोल्टा सजा पाइए और से बात यइडेरा याइ watch निए व्र्फिक्स उपर चैट या कोई भी क्या कहते हैं मैसेज नहीं जो चलुक्याएं लेते हैं और कॉस्चन यहां से लेते हैं कोउचन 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 है सर मुझे एलवस्या युनिवर्सल हो गया है लगबक तीन साल से एच 21 है देखे अलोपेशिया युनिवर्सलिस अगर आपको यह समस्या हो रहा है और तीन साल से है तो आपको थूजा टूहेंटेट सी एच पोटेंसी में दोबुंद सुबह सुबह जरूर यूज करना चाहिए सीविम क्या लिख युनिवर्सलिस है तीन चार साल पुराना अलोपेशिया युनिवर्सलिस है तो आपको थूजा 200 CH पोटेंसी में दोबुंद सुबह सुबह जरूर यूज करना चाहिए साथ ऐसेट फॉस्ट है एक बुंद सुबह दो पहर शाम सरूर पीना चाहिए और साथी साथ मेरा क्ल लगाने के लिए जैबरेंडी मज़ा टिंचर लगाएं जहां पर बाल पूरी तरीके से जड़ गए हैं अगर ज्यादा जगहें में जड़े हुए हैं तो ज्यादा लगेगा लेकिन रात में बार जरूर लगाएं और यह मैडिसन कंटिन्यू करें थैंकि सो मच कुश्चन क करने के सवाल करने के लिए बहुत-भहुत धन्यवाद और लाइक वीडियो को जरूर कर ₹चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो प्लिज कर दीछे अब करने यह सवाल और शर्फ आराम और बारबर फिश होने दिक्कत ठीक नहीं हो रही है बताया है उसे पेट में बहुत पेन बढ़ गया है देखिए अगर बार बार फ्रेश होने वाली तिकत आपके ठीक नहीं हो रही है। और लिफ्टी सिरफ से आपके ठीक नहीं हो रहे। तो एक बार आप अपना स्टूल इग्जामनेशन जरूर कराएं कल्चार टेस्ट कराएं क्या इंफेक्शन है की नहीं जरूर देखें अभी फिल्धाल के लिए आप हैड्रस्ट्रिस मदर टेंचर और कुर्ची मदर टेंचर यह दोनों को मिलाके दस मुद्ध अधे कप पानी में दिन में तीन बार ल आप सब के आंसर में देरे देते रहूंगा लेकिन आप लाइक जरूर करिये गा एक सवाल है और यह सवाल है सर्वेरिकोज वेन कैसे ठीक करें लब फ्रॉम आसाम देखें के सो मच सबसे पहले वेरिकोज वेन को ठीक करने के लिए एक एडल की ए 44 ड्रॉप बढ़िया ट्र देती है तो सबसे पहले तो उसे ही लेना चाहिए आप दस बुंद एक चमच पानी में खाली पेट सुबह दो पहर शाम जरूर पीएं और यह मैडिसेन आप एक से दो महिने तक यूज करें आराम लगेते से और भी कंटीनियू कर सकते हैं थैंकि सो मच कुश्चन करने के ल इस चीज के लिए आपको बैलाडोना 200 CH पठेंसे में दो बुंद सुबह दो पहर शाम यूज करें और साथ में आप इच्छी नेश्य मदर टेंचर तस बुंद आदे का पानी में दिन में तीन बार लें यह ले सकते हैं और आराम लगे तो इससे कंटीनियू भी कर सकते हैं Thank you so much question करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत बहुत धैनिवाज sir आपका बताया हुए frozen shoulder की medicine टू एंडन में दे रहा हूं आराम है बट अभी भी पूरा ठीक नहीं हो रहा है छोटा और चोट लग जाने के बाद जादा है क्या करूं देखिए अगर दर्द जादा हो रहा देखिए और अगर उनका blood sugar label control नहीं है यह blood sugar बढ़ा हुआ है तो उसकी भी medicine आप जरूर दीचे थैंकि सो मच question करने के लिए बहुत बहुत धनेवाद question करने के लिए इस बीच दो तीन सूपर चैट है और एक सूपर चैट है जाद अवची के थराफ से सवाल यह है उनका medicine खाकर लीवर कमजोर हो जाए जाता है जॉइंडिस है दिखें जॉइंडिला सिरॉफ सबसे बढ़िया medicine है लीवर को मजबूत करने के लिए और जॉइंडिस को भी ठीक करने के लिए तो आप जॉइंडिला सिरॉफ एक धकन सुबह शाम जरूर पीए यह medicine आप एक महने तक लीचे आराम रगे तो इससे continue करें हैंकि सो मच question करने के लिए सवाल करने के लिए बहुत बहुत धहनेवाद अनुशा जी जी के तरफ से chronic kidney creatinine जो है फोर है यूरिया इतना है और यह इतना है यूरिक आसेड इतना है अलसे रम नुलाइफ के NL2 drop और acid benzoic और यूरिया यूरियनम नाइट्रिकम 200 लेसे थीनम 3X और केलिकेरिया फॉस 6X लाइको पोडियाम रक्स टॉक्स क्यूपरम मेटेलिकम वन थूजा वन एम बहुत सारी दवा दे रहे है यूरिया बहुत सारी दवा दे रहे है यूरिया आप एक काम करिए आपके आस पास एक अच्छे ल यूरिया अच्छे हूंपैथिक डॉक्टर के पास जाके पार पूरा चेक अप कराके लोकल आसपास और फिर वहां ट्रीटमेंट ले ले लें क्योंकि आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं बहुत सारी मेडेसेन हो रही है ऐसे में कुछ मेडेसेन असर नहीं करेंगी कुछ मेडेसेन असर करेंगी तो बेटर है कि एक अच्छे लोकल हूंपैथिक डॉक्टर को ही जाके आप दिखाएं एक सवाल है और बाकी एल सिरम और न्यू लाइफ की अनल्टू ट्रॉप और एसेट बेंच होई कि यह कंटीन्यू करें लैसे थिनम भी ले सकते हैं और बाकी मे अच्छ का जी के तरफ से सवाल थे क्यों प्रमेटेलिकम थूजा बहुत सारी दवादे नहीं बहुत ही मैडेसेन बहुत ज्यादा है तौनाली महंति जी का सवाल है सर मैं फूर येर सन को कॉल कफ है क्या मैं आर सिक्स और और नाइन और और याय सप्ता हूं थे कि ऌन आईन और यूडों एक ही है एक ड्रॉपमें देना है तो हां 99 देजे नहीं तो आरेंट दीजे सिरौंप आती है कफ के लिए कहा से क्लिए टो रिखर और शिक्स और आरेट देडीजे ज्यूब दुपाल बहुत दंस्वात क्वार्पर नंज भरस्वाट खशुक्रिया एक अरै स्वंशन करने के लिए wrestling का जो है वो गामा ग्लोबिलीन इतना है, SGOT इतना है, SGBT इतना है, और बिलरुबीन इतना है, क्या मैडिसेन लेना चाहिए, ठीक होता है, क्या, सबसे पहले आपको देखना होगा बेबी जी कि वो ऐलकोहल पीते हैं कि नहीं पीते हैं, अगर पीते हैं तो वो बंद कर दीजे, उसे बिना बिल्कुल बंद करवाई है, और खाना हलका दीजे, खाना उबला दीजे, थोड़ा अगर शुगर नहीं है, तो हलका मीठा भी दीजे उन्हें, और साथ में उन्हें एक काल में ट्रॉप आती है, या चॉंडिला बहुत बढ़े हैं से रफ हैं दोनों में से कोई भी आप ल काफी effective medicine है और काफी अच्छे results मिलेंगे, thank you so much question करने के लिए, सवाल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, question करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, एक सवाल है और ये सवाल है, और रेड रेड और काफी pain रहता है, देखे, रेड कलर के pimples हो, और काफी दर्द हो, त आपको बहुत आराम लगेगा, thank you so much question करने के लिए, सवाल करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नासीर हुसेन जी का सवाल है, मैं डॉर्टर, age is 13, please मुझे medicine बताएं, weight gain करने के लिए, बच्चे की बिटिया की age 13 साल है, तो आप alpha malt जरूर दे सकते हैं, alpha malt आप एक चमच एक गिलास दूर्ट में मिलाके, सुबह शाम जरूर पिलाएं उसे, और काफी बढ़ियां और effective results मिलेंगे, और अच्छी ये medicine है, thank you so much, question करने के लिए, सवाल करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, question करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब से last में गुजारेश है कि जाते आते हैं, आप लोग लाइक ज़रूर करके जाहिएगा, हलाकि अभी भी लाइक शेशन जो है, उच्छा मिनट का भागी है, तो आप question करना चाहा है, तो बिल्कुल कर सकते हैं, और अनुशा जी, जी के तरफ से एक super chat है, और उसके पहले वां और एक anxiety के लिए क्या लेना चाहिए, देखे, इस तरह की anxiety अगर आपको होती है, तो mostly आप rescue MD 30 दोबुन सुबै दोपहर शाम और CPI 200 दोबुन शाम को युज़ कर सकते हैं, ये medicine आप एक महिने तक लीचे, अराम लगे तो इसे तीन से चार महिने continue करें, काफी effective medicine हैं और काफ का live हम समाप्त करते हैं, कैसा लगा आपको ये live session जरूर बताईएगा, आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा हो और अच्छा लगा हो, तो please video के नीचे एक like का बटन दीगे, तो like का बटन जरूर दबाईएगा, मैं हर दिन live आता हूँ, इसलिए अगर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी दमाए, क्योंकि आपको notification मिलता रहे, और हाँ कुछ live में आके कुछ थोड़ा बुला वीडियो भी देखेंगे, क्योंकि notification नहीं मिलेगा, अगर आप बार बार वीडियो नहीं देखेंगे तो, और कभी भी जरूरत हो तो live में आईए, आप question करेंगे, मैं आपको answer देने की पूरी कोशिश करूँगा, आपको कुछ जानकाली देने की पूरी कोशिश करूँगा, और ये बिल्कुल free है, तो बिल्कुल आप आपके answer question कर सकते हैं, और इस बीच मनीज जी का एक normal chat ही है, यूरिक असे 9.9 है, कम न temperature मिलाके, 20 बूंद नहीं, 30 बूंद आधे कप गुन गुने पानी में, इनमें 3-4 बाल लीजे, acid uricum 30 CH potency में 2 बूंद, सुबह दो बाहर शाम लीजे, और acid benzoic 200 CH potency में 2 बूंद, सुबह शाम लीजे, ये medicine आप 1 महने तक लीजे, आराम लगे तो इसे 3-4 महने continue करें, काफी effective medicine और काफी अच्छे results मिलेंगे, thank you so much, question करने के लिए, सवाल करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, तो दोस्तों, आज का live session हम सब आप करते हैं, जरूर like करके जाईएगा, आज के लिए बस इतना एक कल, फिर मिलते है, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.